दोस्तो अगर आप Redmi के फेने तो दोस्तो आपको पताई होगा पिछली साल दिसम्मर महीने में Redmi न अपना Most Abidated Budget Powerful Smartphone Redmi 9 Power को इंडिया में लॉच्च किया था जिसमें दोस्तो बड़ी डिस्पले दमदार प्रोसेसर और 48 Mapsule Quadrier Camera setup के साथ 6000 mh की powerful battery दी गई थी और दोस्तो इसी बज़े से इस smartphone इंडिया में काफी popular भी रहा था मगर दोस्तो अब Redmi बहुत ही जल्दे इंडिया में इसी Redmi 9 Power का successor Redmi 10 Power को इंडिया में launch करने की तयारी कर रहा है जिसमें दोस्तो आपको इस Redmi 9 Power की तरह ही बड़ी डिस्पले, दंदार प्रोसेसर और powerful battery backup के साथ शांदार camera setup देखने को मिल सकता है तो फिर दोस्तो आज का ये वीडियो आप पूरे देखते रहे क्योंकि दोस्तो आज के इस वीडियो में आपसे इसी upcoming Redmi 10 Power स्मार्टपोन के बारें बात करने वाला हूँ और दोस्तो साथ ही बताऊंगा कि ये स्मार्टपोन आपको इंडिया में कब और किस प्राइजपोन पर देखने मिल सकता है मगर दोस्तो आपको ये सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को लाश्ट तक देखना होगा लेकिन दोस्तो इस वीडियो मागे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ श्यों लोग सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि दोस्तो मैं हरोज इसी तरह की लेटेस्ट और नोले बल बडिश लेका राता रहता हूँ तो हाई दोस्तो मेरा नाम है पावन कुमार और आप देख रहे हैं टेकनिकल गुदेन यूट्यूब चैनल तो फर चलिए दोस्तो सुरू करते हैं आज का ये वीडियो चलिए दोस्तो आप बात करते हैं कि इस अपकामिंग Redmi 10 पावर में आपको कौन-कौन सा नई फीचर देखने मिल सकते हैं दोस्तो जब Redmi 9 पावर को इंडिया में लांच किया गया था उसमें 6.53 इंच का IPS डिस्पले दिए गया था मगर दोस्तो आपको इस Redmi 10 पावर स्मार्पोन में 6.67 इंच का एक सूपर एंबोले डिस्पले देखने मिल सकता है तो दोस्तो इस स्मार्पोन में आपको डिस्पले काफी बहतरी देखने मिलेगा इसके लाबा दोस्तो आप बात करें से आपको 10 पावर स्मार्पोन के रियर पैनर पर मिलने वाले कैमरा सेट अप के बारे में तो दोस्तो इस smartphone में आपको एक 48 MP का में primary camera, 8 MP का ऐल्टराबरिलिंग किना और 5 MP का macro और दोस्तो इसकी साथ 5 MP का depth sensor देखने हों मिल सकता है जबकि दोस्तो इस phone में आपको video calling और selfie के लिए 20 MP का front camera देखने हों मिल सकता है चलिए दोस्तो आप बात करें इस upcoming Redmi 10 power smartphone की performance यानि processor के बारे में दोस्तो जब Redmi ने Redmi 9 power को इंडियम launch किया था उसमें Qualcomm Snapdragon 662 का processor दिया गया था मगर दोस्तो आपको इस upcoming Redmi 10 power smartphone में Qualcomm Snapdragon 678 का processor देखने मिल सकता है जो दोस्तो latest Android 11 पर based MIUI 12 operating system के साथ में आएगा यानि दोस्तो इस phone में आप आराम से heavy gaming भी कर पाएंगे रेम और storage के लिए दोस्तो इस phone में आपको तीन बेरेंड देखने मिल सकते हैं जिसके एक बेरेंड में 4G RAM प्लस 228 जबन अले storage दूसरे बेरेंड में 6G RAM प्लस 228 जबन अले storage देखने मिल सकती है इसके लावा दोस्तो अब बात करें सबक्राइड में 10 पावर के मैं पार्ट यानि बैटरी पावर वेकप के बारे में तो दोस्तो इस phone में आपको 6000 एमेस की powerful battery देखने मिलेगी जो 18 वाट फास रर के साथ में आएगा यानि दोस्तो इस phone में आपको काफी long live battery देखने मिलेगी जो आपका काफी लंग में समय तक साथ ने भाएगी connectivity के लिए side monitor figure predecessor, dual 4G voltage, FM radio, USB Type-C port, 3.5 audio jack और Bluetooth 5.0 का support देखने मिल जाएगा चली दोस्तो आप बात करते हैं साबकामिंग Redmi 10 power के Indian launch date और price range के बारे में देखिए दोस्तो अभी तक तो इस smartphone के official launch date और price range सामने निकल कर नहीं आए है मगर दोस्तो एक report में यह बताएगा है कि यह smartphone आपको इंडिया भी बहुत ही जल देखने मिल सकता है अब दोस्तो यह smartphone इंडिया में कब और price range बार लांच होगा यह तो smartphone के launch होने के बाद ही पता चल पाएगा तो बस दोस्तो आज का यह वीडिया आपको कैसा लागा मुझे नीची दी के comment सेक्शन में comment करके जरू बताए और दोस्तो साती साथ आपको आज का यह वीडियो पसंद आया फिलीज लाइक किजिए और दोस्तों के साथ इस वीडियो को सायर कर दीजिए और अभी तक शेलो सब्सक्राब निकर को कोगर जिरू पाप सेलके दबा दीजिए क्योंकि दोस्तों मैं हरोज इसी तरह की लेटेस्ट और नोलेबल ब्रिस लेकर आता रहता हूँ जेहिंद बंदेबात रम